Hello friends, welcome back video creator Chandan channel. दोस्तों इस वीडियो में आप सभी का हम स्वागत करते हैं और आज हम बताएंगे कि कॉमर्शियल कनेक्शन यानी NDS 1 और NDS 2 इन दोनों का यूनिट रेट क्या है। कॉमर्शियल कनेक्शन जो गांव का होता है, रूरल एरिया का उसका, और टाउन का, सिटी का NDS connection 2 जो है यानी कॉमर्शियल कनेक्शन 2 जो है उसका क्या यूनिट रेट है। जी हाँ दोस्तों, दोनों का डिफरेंट यूनिट रेट है। तो दोनों को मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा आपको और बताऊंगा कि कितना यूनिट रेट लगता है आपको एक यूनिट पर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर इस चैनल पर आप नए आए हैं और चैनल सब्सक्राइब करने की इच्छा हो रहा है तो कर सकते हैं, अगर नहीं हो रहा है तो कोई बात नहीं, छोड़ दीजिएगा। अगर सब्सक्राइब कर लेते हैं तो बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा और ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, कॉमर्शियल कनेक्शन जो है वो दो प्रकार का होता है। एक होता है रूरल एरिया के लिए और एक होता है अर्बन के लिए। अर्बन होता है शहरी और रूरल होता है गांव के। तो गांव में भी आप लोग देखे होंगे जो बिजनेस करते हैं, जो शहर में छोटे मोटे बाजार होता है तो उसमें बिजनेस बहुत सारे दुकानदार होता है, तो उसको जो है कमर्शियल कनेक्शन लेना पड़ता है, तो उसका यूनिट रेट अलग होता है। और अर्बन एरिया यानी टाउन सिटी जो है वहाँ पर भी आप तो देखते होंगे कि बहुत सारे लोग बिजनेस करते हैं। तो जो भी व्यवसायिक चीज़ है तो वो आप व्यवसाय किसी भी तरह का आप कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको कमर्शियल कनेक्शन लेना पड़ेगा। अगर व्यवसाय नहीं करते हैं तो डोमेस्टिक लेना पड़ेगा। अगर व्यवसाय कर रहे हैं किसी भी चीज़ का तो आपको कमर्शियल वहाँ पर लेना पड़ेगा। तो वहीं पर टाउन में भी कमर्शियल का क्या यूनिट रेट है वही चीज़ बताऊंगा। तो चलिए आगे मैं दिखा देता हूँ, एक लिस्ट बनाया हूँ तो उस लिस्ट में मैं बता देता हूँ कि क्या सब्सिडी लगता है और क्या यूनिट रेट लगता है। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन।
तो यहाँ देखिए दोस्तों, हम स्क्रीन पर आ चुके हैं और आप सभी को दिखाई दे रहा होगा नॉन डोमेस्टिक सर्विस यानी NDS। Commercial connection को NDS 1 और NDS 2 कहा जाता है, नॉन डोमेस्टिक सर्विस कहा जाता है। तो यहाँ पर देखिए हम कैटेगरी की बात कर लेते हैं। तो कैटेगरी NDS 1 है और इसके बाद NDS 2 DA है और NDS 2 DB है। 2 DB ज़्यादा यूज होता है दोस्तों जो शहर के लिए है, और 1D जो होता है वो रूरल एरिया मतलब गांव के लिए है। तो यहाँ पर हम पहले NDS 1D का यूनिट रेट जान लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक यूनिट से 100 यूनिट तक अगर आप उपयोग कीजिएगा, ख़त्म कीजिएगा, यूज कीजिएगा तो आपको 6 रुपये 40 पैसा लगेगा, जिसमें 2 रुपये 90 पैसा आपको गवर्नमेंट सब्सिडी मिल जाता है, तो आपको 3 रुपये 50 पैसा लगेगा एक यूनिट का। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं 101 यूनिट से 200 यूनिट तक यूज करते हैं तो 7 रुपये लगेगा, जिसमें 2 रुपये 92 पैसा आपको गवर्नमेंट सब्सिडी मिल जाएगा, यानी 4 रुपये 8 पैसा लगेगा। और इसके बाद अगर 200 यूनिट से ऊपर यूज करते हैं तो आपको 7 रुपये 55 पैसे यूनिट लगेगा, जिसमें 2 रुपये 92 पैसा आपको गवर्नमेंट सब्सिडी मिलेगा, यानी 4 रुपये 63 पैसा लगेगा। और फिक्स चार्ज है दोस्तों पर किलोवाट के हिसाब से 30 रुपया। और इनके बाद दोस्तों NDS 2DB का बात कर लेते हैं तो एक यूनिट से 100 यूनिट तक यूज करते हैं तो 6 रुपये 35 पैसे लगेगा, जिसमें 53 पैसा आपको गवर्नमेंट सब्सिडी मिल जाता है, यानी 5 रुपये 82 पैसा आपको लगेगा एक यूनिट का। इसके बाद 101 यूनिट से 200 यूनिट तक यूज करते हैं तो 6 रुपये 85 पैसा लगेगा, जिसमें 53 पैसा गवर्नमेंट सब्सिडी मिल जाएगा, तो आपको 6 रुपये 32 पैसा लगेगा। और इसके बाद दोस्तों 200 यूनिट से ऊपर यूज करते हैं तो आपको 7 रुपये 40 पैसे लगेगा और उसमें 53 पैसे आपको गवर्नमेंट सब्सिडी मिल जाएगा, तो वो माइनस करके आपको 6 रुपये 87 पैसे लगेगा एक यूनिट का। और यहाँ पर फिक्स चार्ज की बात कर लीजिए तो पर किलोवाट के हिसाब से आपको 180 रुपये लगेगा। और यहाँ पर दोस्तों बात कर लेते हैं NDS 2DA, तो ये देखिए दोस्तों 0.5 kV load का जो कनेक्शन आप लेते हैं उसका ये Unit rate है 6 रुपये 35 पैसे, उसमें 53 पैसा गवर्नमेंट सब्सिडी है, तो 5 रुपये 82 पैसा आपको इसमें भी लगेगा। और पर किलोवाट के हिसाब से आपको लोड में 100 रुपये लगेगा फिक्स चार्ज। अगर आप हाफ kV का लोड लेते हैं तो NDS 2DA आपका बिजली यूनिट रेट लिया जाएगा। तो यही कुछ है दोस्तों जो आपको बताना।
तो आशा करते हैं दोस्तों कि आप लोग ये देख के समझ गए होंगे कि कितना यूनिट रेट आपका लगता है, कितना सब्सिडी लगता है और कितना फिक्स डिमांड चार्ज लगता है। तो अगर समझ गए हैं तो कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। तो thank you दोस्तों, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।